Hello students, welcome to Adroit Competitive Classes. Adroit Competitive Classes में आपका स्वागत है भाई, ठीक है। और अगेन मैं आप लोगों से मिलने आ गई, देख लो बिल्कुल टाइम पे। टाइम हमारी क्लासेस का टाइम क्या है, आपको हमारी क्लास का टाइम पता होना चाहिए। सुबह ग्यारह से लेके बारह बजे तक एक घंटा आपकी किसकी क्लास होती है, एक घंटा आपकी रेगुलर साइंस की क्लास होती है। और यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, हमने एक आपके लिए Mission Safalta batch लॉन्च किया है, एक Mission Safalta batch लॉन्च किया है जिसमें हम आप लोगों की सफलता के लिए मेहनत कर रहे हैं। तो मेक श्योर भाई आप लोग भी हमारे साथ उतनी ही मेहनत करें जितनी हम लोग आप लोगों के लिए मेहनत कर रहे हैं, ठीक है भाई। अच्छा, लास्ट क्लास में हम क्या पढ़ रहे थे, digestive system पढ़ रहे थे। और digestive system में मैंने लास्ट क्लास में आपको सारा कंटेंट देने की कोशिश की थी कि आप लोग बहुत सिंपल भाषा में बहुत ही ईजी तरीके से digestive system कैसे कैसे काम करता है, हमारा पाचन तंत्र कैसे काम करता है, आप वो चीज़ सीख सको, ठीक है। तो जो बच्चे आज ही जुड़े हैं, जो बच्चे नए जुड़े हैं इस क्लास से, वो अपना श्योरली पीछे वाली सारी वीडियोस एक बार देख लो, रिवाइज कर लो, ठीक है। अब इस वीडियो में हम क्या करेंगे, लास्ट वीडियो में हमने कंटेंट पे ज़्यादा फोकस किया था, इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चंस पे ज़्यादा फोकस करेंगे, ठीक है भाई। तो ये देखो हमारा सिक्सटी डे का मिशन है, ठीक है, और नाइन डे है आज, तो आठ क्लास हमारी पहले हो चुकी हैं। तो आप मेक श्योर करें कि आपने आठों क्लास पिछली जो है वो देख ली हो, रिवाइज कर ली हो। प्लीज़ भाई आप लोग, मतलब हम लोग मेहनत कर रहे हैं तो प्लीज़ आप लोगों का अप्रिसिएशन बहुत ज़रूरी है, तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो चैनल को, ठीक है। और अगर किसी बच्चे को, किसी भी बच्चे को पर्सनली आगे हमसे मिलना है तो ऑफलाइन कोचिंग सेंटर है Adroit Competitive Classes के नाम से नरेला में, जिसका लिंक या जिसका एड्रेस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप लोग हमसे आके पर्सनली मीट भी कर सकते हैं, ठीक है भाई। तो आगे बढ़ते हैं हम। Digestive system receive secretion from the liver and the pancreas. तो अभी अभी हमने पढ़ा है कि आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा स्मॉल इंटेस्टाइन, आंसर आएगा स्मॉल इंटेस्टाइन कि ये हमारा क्या है, ये हमारा स्टमक है, ये हमारा स्टमक है, ये हमारा लीवर है और ये हमारा पेनक्रियाज है, ये हमारा पेनक्रियाज है। और यहाँ ये वाला पार्ट क्या है, ये वाला पार्ट आपका स्मॉल इंटेस्टाइन का पहले वाला पार्ट है, जिसको क्या कहेंगे, जिसको कहेंगे डिओडेनम। तो पेनक्रियाज से पैनक्रियाटिक जूस और लीवर से आपका बाइल जूस कौन कैरी करता है, तो स्मॉल इंटेस्टाइन। तो आंसर इज डी, यानी कि छोटी आंत। आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ये देखो, ये देखो मैंने आपको बताया हुआ है, यहाँ पे मैंने आपका इसका सॉल्यूशन भी लिखवाया है। Small intestine of the digestive system receive secretion from the liver and the pancreas. The pancreas is an organ located in the abdomen. The pancreas is an organ of the digestive system and endocrine system of vertebrates. Vertebrates में एंडोक्राइन सिस्टम होता है। अब देखो यहाँ पे देखो, ये देखो यहाँ पे ये लीफ जैसी शेप का दिख रहा है, ये पत्ता, ये पत्ता क्या है, ये पत्ता ही तो है आपका पेनक्रियाज। और ये ट्रायंगुलर शेप का दिख रहा है, ये ट्रायंगुलर शेप का ही तो क्या है आपका, ट्रायंगुलर शेप का ही तो है आपका लीवर। ध्यान से सुनो, ये देखो स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन पार्ट हैं। ये पहला पार्ट है स्मॉल इंटेस्टाइन जहाँ से शुरू हो रही है, दैट इज डिओडेनम। फिर बीच वाला पार्ट जहाँ से खाना घूमता घूमता आपका नीचे की तरफ जाता है वो जेजुनम, जेजुनम। और आपका तीसरे वाला पार्ट क्या है, तीसरे वाला पार्ट है आपका इलियम। स्मॉल इंटेस्टाइन के आपके तीन पार्ट होते हैं। ध्यान से सुनो एक बार मेरी बात। स्मॉल इंटेस्टाइन का जो पहले वाला पार्ट होता है, पहले वाला पार्ट, पहले वाला पार्ट क्या है आपका, पहले वाला पार्ट है आपका डिओडेनम, डिओडेनम। दूसरे वाला पार्ट क्या है, दूसरे वाला पार्ट है आपका जेजुनम, दूसरे वाला पार्ट क्या है आपका जेजुनम। और तीसरे वाला पार्ट आपका क्या है, तीसरे वाला पार्ट है आपका इलियम, इलियम। अब ध्यान से मेरी बात सुनो, डिओडेनम में तो आपका प्रॉपर डाइजेशन होता है, डिओडेनम में आपका प्रॉपर डाइजेशन होता है। डिओडेनम में ही आपका क्या होता है, पैनक्रियाटिक जूस, आपका पैनक्रियाटिक जूस, पैनक्रियाटिक जूस और आपका क्या, बाइल जूस, आपका बाइल जूस आके आपका फूड को डाइजेस्ट करना शुरू करते हैं, ब्रेक डाउन करना शुरू करते हैं। क्लियर है? अब देखो जेजनम में कुछ खास नहीं होता है, जेजनम में कुछ खास नहीं होता है। तो जेजनम के लिए हम हमेशा क्या पढ़ते हैं, जेजनम के लिए हम हमेशा पढ़ते हैं same as duodenum, same as duodenum. क्योंकि ये क्या है, ये क्या है, ये आपका क्या है, ये आपका डिओडेनम है। और जेजनम क्या है, जेजनम कुछ नहीं है, इसके सिंपल इसके नीचे जो पाइप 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 बनी हुई है जिनमें से फूड घूमता रहता है और उन्हीं के साथ वो बाइल जूस घूमता रहता है, पैनक्रियाटिक जूस घूमता रहता है, तो वो खाने को अपने हिसाब से ऐसे ब्रेक डाउन करता रहता है। तो जेजनम में कुछ खास अलग नहीं होता, सेम एज डिओडेनम होता है। अब बात करते हैं इलियम की। अब देखो इलियम क्या है, last part of small intestine. और last part of small intestine में हमने क्या पढ़ा था कि पूरा फूड डाइजेस्ट हो चुका है, और पूरा फूड डाइजेस्ट हो चुका है तो इलियम में होते हैं ऐसे फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स। इलियम में क्या होता है, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स ऐसे होते हैं, और ये फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स को क्या बोलते हैं, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स को इनको कहते हैं विली विलीज। और विली विलीज क्या करती हैं, विली विलीज पूरे फूड को एब्जॉर्व करने का काम करते हैं। तो ये आपके स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन पार्ट आपके हो गए। क्लियर है भाई? नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the inner walls of the small intestine have thousand of finger like outgrowths, these are called. तो आंसर आपको सबको पता है, आंसर आपको सबको पता है। आंसर क्या होगा भाई, क्या होगा भाई आंसर? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि विली विली। अभी अभी मैंने पीछे बताया कि स्मॉल इंटेस्टाइन में फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं आपके, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं, विली विलीज होते हैं। और विली विलीज क्या करते हैं, पूरे डाइजेस्टिव फूड को ऐसे अपना ऐसे सरफेस टेंशन बढ़ा के और ऐसे अपने अंदर सोख लेते हैं। और विली विलीज के अंदर क्या होती है, ब्लड वेसल्स होती हैं, और वो ब्लड वेसल्स क्या करेंगी, पूरी बॉडी में जहां भी जिस चीज़ की ज़रूरत होगी अपना खाने को ट्रांसपोर्ट कर देंगी। ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा ये इसी के बारे में बताया भाई, ये देखो ये विली विलीज है, ठीक है, ये विली विलीज है, देखो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर है एकदम, और इसमें देखो आपको रेड और ब्लू कलर की ब्लड वेसल्स दिख रही होंगी, तो इनमें ब्लड वेसल्स होती है। नेक्स्ट चलते हैं।
Which of the following organs are not a part of alimentary canal? तो एलिमेंट्री कैनल का कौन सा पार्ट नहीं है, कौन सी चीज एलिमेंट्री कैनल का पार्ट नहीं है, इसमें ये पूछा है। Colon and rectum, buccal cavity, oesophagus, stomach and intestine, liver and pancreas. पहली बात, मेरी बात सुनो, पहले एक बहुत बेसिक सी बात मैं आपको समझाना चाहती हूँ, और वो बेसिक सी बात ये है कि एलिमेंट्री कैनल एक्चुअल में कहते किसको है। हिंदी में क्या लिखा है? आहार नाल। आहार नाल, आहार नाल का मतलब है ऐसी नाल, ऐसी नाल जिसमें से फूड पास ऑन होगा, ऐसी नाल जिसमें से फूड निकले, जिसमें से, जिसमें से खाना पास हो, जिसमें से खाना पास हो, यानी कि जिसमें से खाना जाए। तो आपका खाना कैसे जाता है, आपका खाना कैसे जाता है, एक बार हम पीछे चलते हैं डायग्राम पे। आपका खाना कैसे जाता है? सबसे पहले मुंह में आएगा, बकल कैविटी में आएगा, फिर आपका किस में आएगा, ओइसोफेगस में आएगा, फिर ओइसोफेगस से खाना कहाँ जाएगा, स्टमक में जाएगा, फिर स्टमक से खाना कहाँ जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा, और स्मॉल इंटेस्टाइन से खाना कहाँ जाएगा, लार्ज इंटेस्टाइन में जाएगा। अब हम ऑप्शंस को क्रैक करेंगे, अब हम ऑप्शंस को क्रैक करेंगे। देखो ऑप्शंस को क्रैक करने का बहुत इजी तरीका है। कोलोन और रेक्टम आपके किसके हैं, लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट है। कोलोन और रेक्टम किसके पार्ट है, लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट है। तो लार्ज इंटेस्टाइन में क्या फूड जाता है, बिल्कुल जाता है, तो ऑप्शन ये बिल्कुल नहीं है। दूसरा आपका बकल कैविटी, बकल कैविटी या फिर इसको कहते हैं माउथ कैविटी। माउथ कैविटी का ही दूसरा नाम है बकल कैविटी। तो क्या बकल कैविटी में खाना जाता है? बिल्कुल जाता है, हम इनटेक ही आपका बकल कैविटी से करते हैं। फिर आपका यहाँ पे क्या लिखा है, ईसोफेगस। ईसोफेगस का मतलब क्या है? मतलब है फूड पाइप। तो फूड पाइप में से तो खाना जाता ही है, फूड पाइप ही तो फूड को माउथ से आपका स्टमक में पास ऑन करती है, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता, ये भी आंसर नहीं हो सकता। फिर आपका इन्होंने बताया है स्टमक और इंटेस्टाइन, तो स्टमक और इंटेस्टाइन में भी खाना जाता है। तो आंसर क्या है? आंसर है डी, यानी कि लीवर एंड पेनक्रियाज। लीवर और पेनक्रियाज के अंदर खाना नहीं जाता है। अभी अभी मैंने समझाया था कि क्या है कि स्टमक के बाद, स्टमक के बाद आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन शुरू हो जाती है, और ये आपका यहाँ पे लीवर होता है और ये आपका यहाँ पे पेनक्रियाज होता है। तो फूड तो ऐसे सीधा ऐसे निकल जाता है, फूड तो क्या होगा, फूड तो यहाँ से आएगा, यहाँ से स्टमक से आएगा और सीधा ऐसे निकल जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन में। इनको जो छोड़ना होगा अपना इधर ही छोड़ेंगे, उनके पास खाना नहीं जाएगा। ठीक है भाई, तो आंसर इज डी। आंसर क्या है? आंसर डी आएगा। क्लियर है भाई? यकृत और अग्नाशय।
ये एलिमेंट्री कैनल मैंने बताई हुई है, एलिमेंट्री कैनल आप मैंने बताई हुई है। देखो अगर हम आपकी digestive system की बात करें, अगर आपकी digestive system की बात करें तो digestive system को दो पार्ट्स में बांटते हैं। पहला आपका पार्ट क्या आता है, एलिमेंट्री कैनल। एलिमेंट्री कैनल यानी कि आपकी आहार नाल, जहाँ से खाना पास हो होके जाता है। और दूसरी चीज़ इसमें बचती है ग्लैंड्स। दूसरी चीज़ इसमें क्या बचती है, ग्लैंड्स। ठीक है, तो देखो ध्यान से एक बार इसके पार्टीशन कर लेते हैं। सबसे पहले खाना कहाँ आएगा, सबसे पहले खाना आएगा बकल कैविटी में, बकल कैविटी यानी कि मुख गुहा। उसके बाद इस पे काम कौन करेगा, बकल कैविटी में आपके आएंगे टीथ, बकल कैविटी में ही आपकी आएगी टंग। लेकिन बकल कैविटी में एक चीज और आएगी, क्या, सलाइवरी ग्लैंड्स। तो सलाइवरी ग्लैंड्स को हम इस वाले पार्ट में लिखेंगे, सलाइवरी ग्लैंड्स को हम इस वाले पार्ट में लिखेंगे, क्योंकि जो सलाइवरी ग्लैंड्स होती हैं वो आपका एलिमेंट्री कैनल का पार्ट नहीं होती, खाना उनके पास नहीं जाता है। ठीक है, इसके बाद हमारा खाना कहाँ आएगा, इसके बाद हमारा खाना आएगा ओइसोफेगस में, ओइसोफेगस में। ओइसोफेगस के बाद खाना कहाँ आएगा, खाना आएगा स्टमक में। लेकिन स्टमक में भी हमारी कुछ ग्लैंड्स थी जिन्होंने क्या बनाया था, जिन्होंने बनाया था गैस्ट्रिक जूस। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा gastric, gastric glands, gastric glands. अब स्टमक के बाद खाना कहाँ जाता है, खाना जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन में। और स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद खाना कहाँ जाता है, लार्ज इंटेस्टाइन में, लार्ज इंटेस्टाइन में। लेकिन स्मॉल इंटेस्टाइन में भी हमारी दो ग्लैंड्स आती हैं, कौन कौन सी आती हैं, एक तो लीवर, लीवर क्या छोड़ता है, लीवर छोड़ता है आपका बाइल जूस, और आपका दूसरा क्या आएगा, दूसरा आएगा पैनक्रियास। दूसरा क्या आएगा, दूसरा आएगा पैनक्रियास। तो आपका digestive system दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, एक होता है आपका एलिमेंट्री कैनल और एक आपकी होती है ग्लैंड्स। ठीक है भाई, ये देखो एलिमेंट्री कैनल में माउथ, माउथ में आपके टीथ, टंग आ जाएंगे। फिर फेरेनेक्स, फेरेनेक्स मतलब गला, गला, ये देखो, ये देखो, ये फेरेनेक्स है, ये फेरेनेक्स है, ठीक है, गला है। ईसोफेगस, ईसोफेगस माने कि आपकी फूड पाइप है। फिर स्टमक में, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में, फिर लार्ज इंटेस्टाइन में। रेक्टम और एनस आपके लार्ज इंटेस्टाइन के ही पार्ट होते हैं। ये देखो, ये देखो, ये लास्ट में जो पार्ट है आपके, ये रेक्टम और एनस है। दूसरे में देखते हो अच्छे से दिख रहा होगा तो वहां दिखाती हूँ। हाँ ये देखो, ये वाला पार्ट जो होता है, यहाँ देखो, इस वाले में देखो ध्यान से, ये वाला पार्ट लास्ट में जो ये पार्ट होता है इसको कहते हैं रेक्टम, इसको कहते हैं रेक्टम। और जहां से हम अनडाइजेस्टेड फूड को पास ऑन करते हैं बाहर, इसको कहते हैं एनस। तो रेक्टम और एनस आपके किसके पार्ट है, रेक्टम और एनस आपके लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट है। और लार्ज इंटेस्टाइन के इस वाले पार्ट को क्या कहते हैं, इस वाले पार्ट को कहते हैं कोलोन। इस वाले पार्ट को क्या कहते हैं, कोलोन। इस वाले पार्ट को क्या कहते हैं, कोलोन। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं।
ये मैंने आपकी एक्सप्लेनेशन लिखवा दी है, तो इसको ध्यान से पढ़ लेना। Which among of the following of the food tube, तो फूड ट्यूब किसको खाना जा, कहा जाता है? भोजन नली। अभी अभी मैंने बताया कि फूड पाइप किसको कहते हैं, फूड पाइप कहते हैं आपके ओइसोफेगस को। तो सी आपका इसका आंसर सही आ जाएगा, यानी कि ग्रसनली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which substance cover the root of the tooth. अब देखो मैंने डायग्राम वैसे तो यहाँ पे लिखवा ही दिया है, फिर भी आप एक बार ध्यान से सोचो और सोचो कि इनमें से रूट किसमें है, रूट कहाँ है। तो देखो आपकी जो रूट होती है, जो रूट होती है वो किससे बनती है, ये मैंने आपको बताया था कि आपका जो दांत होता है उसकी सबसे ऊपर वाली कवरिंग क्या होती है, इनेमल होती है, और इनेमल सबसे हार्ड और सबसे ब्राइट सब्सटेंस होता है। इनेमल क्या होता है, सबसे हार्ड और सबसे ब्राइट सब्सटेंस होता है हमारे शरीर का, और फिर भी हम इसको गला देते हैं, है ना। ये भी मैंने बताया था कि फिर भी हम इसको गला देते हैं। इनेमल के नीचे एक और लेयर होती है जिसको कहते हैं डेंटिन, जिसको क्या कहते हैं, डेंटिन कहते हैं। डेंटिन के नीचे क्या होता है, पल्प होता है, पल्प। फिर पल्प के नीचे सीमेंटिन होता है, और फिर ये गम और बॉन्स और नर्व्स, ये तो हमारे जॉ का पार्ट है। ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला जो भाग है, ये वाला सारा भाग हमारे जॉ का भाग है। अगर हमारे दांत की बात करें तो दांत की बात करें तो एनेमल वाला पार्ट आएगा, फिर दूसरा पार्ट डेंटिन का आएगा, फिर आपका तीसरा पार्ट आएगा सीमेंटिन, और अंदर सबसे अंदर क्या होता है, पल्प। तो पल्प तो आपका किस में होता है, पल्प तो आपका होता है नर्व्स का, नर्व्स का, जिसमें आपकी नर्व्स होते हैं। देखो ये आपकी ब्लड वेसल है, इसमें भी आपको दिख रही होंगी बहुत बड़ी बड़ी, आपको देखो येलो कलर की दिख रही हैं, कुछ आपको रेड दिख रही होंगी, कुछ आपको ब्लू विजिबल होंगी। तो ये ब्लड वेसल्स जिसमें है, ये वाला पार्ट आपका क्या है, ये वाला पार्ट आपका है पल्प, ये वाला पार्ट आपका क्या है, पल्प। तो ब्लड वेसल के बाहर जो जड़ों तक गया हुआ है, जो भाग, जो भाग जड़ों तक गया हुआ है वो ये वाला भाग है, और इस भाग को क्या कहते हैं, इस भाग को कहते हैं सीमेटम। इस भाग को क्या कहते हैं, सीमेटम। तो आंसर इज ए, यानी कि सीमेटम, यानी कि दंत वज्र, दंत वज्र। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। The pouch connected to the junction of small intestine and large intestine is called. Small intestine को लार्ज इंटेस्टाइन से जोड़ने वाला पाउच क्या कहलाता है? जोड़ने वाला पाउच क्या कहलाता है? ध्यान से सुनो, जोड़ने वाला पाउच क्या कहलाएगा? जोड़ने वाला पाउच कहलाएगा, आंसर आएगा सीकम, बी। ध्यान से सुनो एक बार, मैं समझाती हूँ। ये आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन ऊपर से आई, यहाँ पे आपका क्या है, यहाँ पे आपका स्टमक है, यहाँ पे आपका स्टमक है, और ये स्मॉल इंटेस्टाइन ऊपर से आ रही है।
अब यहाँ से आपकी ये वाली क्या है, यहाँ से आपकी ये वाली क्या है, ये है आपकी लार्ज इंटेस्टाइन, ये है आपकी लार्ज इंटेस्टाइन। फिर मैंने कल यहाँ पे आपको एक पार्ट बताया था एंड दैट इज अपेंडिक्स, और मैंने क्या कहा था कि डॉक्टर इस अपेंडिक्स को काट देते हैं, काट देते हैं डॉक्टर इस अपेंडिक्स को। तो अपेंडिक्स को काट देते हैं तो अपेंडिक्स में तो फूड जाता नहीं है, लेकिन यहाँ से फूड पास ऑन करता है, यहाँ से फूड पास ऑन करता है स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन में। और लार्ज इंटेस्टाइन में जो फूड पास ऑन करता है तो पहले वाला ये पार्ट आता है और इसी को थैली कहते हैं, और इसी का नाम क्या है, इसी का नाम है सीकम। इसी का नाम क्या है, इसी का नाम है सीकम। इसी का नाम क्या है, इसी का नाम है सीकम। अब सीकम के बारे में मैं आपको दो तीन पॉइंट्स बताऊंगी। सीकम के बारे में मैं आपको दो तीन पॉइंट्स बताऊंगी। सीकम के बारे में ये पॉइंट है कि सीकम एनिमल्स में यूज नहीं होता, sorry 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 caecum humans में यूज नहीं होता, सीकम ह्यूमंस में यूज नहीं होता। सीकम का काम किसमें है, सीकम का काम है घास खाने वाले जानवरों में, जो ग्रास एनिमल्स होते हैं, जो घास खाने वाले जानवर होते हैं, उनमें सीकम का यूज होता है। और सीकम यूज होता है use as a storage, use as a storage. यहाँ पे जो घास का सेल्यूलोज वाला पार्ट है उसको आपका डाइजेस्ट किया जाता है। आपने देखा है कि आपकी भैंस जो है वो आपने आपने देखा होगा कि आपके घर गाय है या भैंस है तो वो क्या करते हैं, वो लोग क्या करते हैं, एक साथ में बहुत सारा भोजन खा लेते हैं, एक साथ में बहुत सारा भोजन खा लेते हैं और बाद में बैठ के वो जुगाली करते रहते हैं, जुगाली करते रहते हैं। तो वो जुगाली के टाइम पे क्या कर रहे हैं, वो जो फूड उन्होंने अपने अंदर खा के अपनी बड़ी सी स्मॉल इंटेस्टाइन में एब्जॉर्व कर लिया है, आई मीन स्टोर कर लिया है, तो वो स्टोर करने के बाद उसको आप बैठ के जुगाली करके डाइजेस्ट कर रहे हैं, उसको जुगाली करके क्या कर रहे हैं, डाइजेस्ट कर रहे हैं। और घास खा, खा खाई है उन्होंने, तो घास आपको क्या है पता है, एक पौधा है, और पौधे की जो सेल वॉल होती है यानी कि सबसे बाहर वाली लेयर होती है वो सेलुलोज की बनी होती है। तो सेलुलोज को पचाने में हेल्प करती है एनिमल्स में कौन, एनिमल्स में हेल्प करती है सीकम। सीकम समझ में आ गया भाई, क्लियर है, क्लियर है सारे बच्चों को? ये देखो, ये फोटो देखो, ये फोटो देखो, ये स्मॉल इंटेस्टाइन से फूड हमारा यहाँ पे लार्ज इंटेस्टाइन में ऐसे करके एंटर होता है। तो सबसे पहली जो ये येलो कलर की आपकी थैली दिख रही है, ये थैली क्या है, आपकी सीकम है। यहाँ पे आपको एक पूंछ टाइप दिख रही होगी, ये देखो यहाँ पे आप दिख रही है, ये वाली पूंछ सी दिख रही है, ये पूंछ सी, ये पूंछ क्या है, ये पूंछ है अपेंडिक्स। और अपेंडिक्स मैंने पहले भी बताया हुआ है, जो बच्चे मुझसे ऑफलाइन पढ़ चुके हैं उनको तो बहुत अच्छे से पता है कि अपेंडिक्स क्या होता है। हमारी बॉडी में एक वेस्टिजियल ऑर्गन होता है, इसका कोई काम नहीं होता। इसलिए क्या करते हैं, जब फूड यहाँ से, जब फूड आपके स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन में एंटर करता है तो कुछ वेस्ट फूड, कुछ वेस्ट फूड या कुछ अनडाइजेस्टेड फूड इस अपेंडिक्स में चला जाता है और अपेंडिक्स में चला जाने के कारण अपेंडिक्स सूज जाती है और जिससे हमें दर्द होता है, अपेंडिक्स का दर्द जिसको कहते हैं। और डॉक्टर क्या करता है, डॉक्टर इस अपेंडिक्स के दर्द होता है, इस अपेंडिक्स को यहाँ से ऐसे काट के फेंक देता है, ऐसे काट देता है, है ना। क्यों काट देता है भाई? क्योंकि इसका हमारी बॉडी में कोई काम ही नहीं है। ये एक वेस्टिगल ऑर्गन है। ये क्या है? ये एक वेस्टिगल ऑर्गन है। वेस्टिगल यानी कि अवशेषी अंग, अवशेषी अंग यानी कि जब हम कभी जानवर रहे होंगे, जैसे हम, हम जानवर ही तो हैं, ह्यूमंस भी जानवर ही हैं, हमारे पूर्वज कौन है? चिंपैंजी हैं। तो कभी जब हम जानवर रहे होंगे उस टाइम पे हम कच्चा खाना खाते थे, है ना, और घास फूस भी खाते थे, कंदमूल खाते थे, फूल पत्ते खाते थे, तो उस टाइम पे कभी इसका यूज़ रहा होगा। लेकिन अभी हमारी ह्यूमन वाली डेवलप्ड बॉडी में इसका कोई इस्तेमाल नहीं है। अगर मैं आपको वेस्टिगल ऑर्गन की बात करूं, समझाऊं, तो हमारी बॉडी में दो वेस्टिगल ऑर्गन हैं जो पेपर में पूछे जाते हैं। वेस्टिगल ऑर्गन यानी कि अवशेषी अंग। पहला वेस्टिगल ऑर्गन क्या है आपका? पहला वेस्टिगल ऑर्गन है आपका अपेंडिक्स। और दूसरा वेस्टिगल ऑर्गन क्या है? दूसरा वेस्टिगल ऑर्गन है आपका विजडम टूथ। विजडम टूथ यानी कि अक्कल दाढ़। अक्कल दाढ़ आपको पता है कि अक्कल दाढ़ बिल्कुल इतनी पीछे होती है, तो क्या कोई बता सकता है बच्चा कि वो पीछे अक्कल दाढ़ से चबा चबा के खाना खाता हो? बिल्कुल भी नहीं खाता। हम हमारे प्रीमोलर्स का यूज़ करते हैं, हम मोलर्स का तो यूज़ करते ही नहीं है। हम सिर्फ अग्र चवर्णक से खाना खाते हैं, हम हमारे पिछले वाले चवर्णक से तो खाना खाते ही नहीं है। तो अक्कल दाढ़ भी क्या है हमारा? एक विजडम टूथ है, यानी कि एक वेस्टिगल ऑर्गन है। ठीक है भाई, आई होप आपको क्लियर होगा। आगे बढ़ते, in which of the following parts of the human digestive system is the digestion of food completed? यानी कि जो मानव पाचन तंत्र है, वो मानव का जो पाचन है, भोजन का जो पाचन है, वो किस भाग में जाके कंप्लीट होता है, किस भाग में जाके वो पूरा होता है। तो ऑप्शंस क्या हैं? हमारा पहला ऑप्शन है स्मॉल इंटेस्टाइन, हमारा दूसरा ऑप्शन है लार्ज इंटेस्टाइन, और हमारा तीसरा ऑप्शन क्या है? हमारा तीसरा ऑप्शन है माउथ, और हमारा चौथा ऑप्शन है स्टमक। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको लास्ट क्लास में समझा दी थी कि किस चीज़ का डाइजेशन कहाँ से शुरू होता है और किस चीज़ का डाइजेशन कहाँ पे ख़त्म होता है। तो हम लोगों का, ह्यूमंस का जो digestive system है, जो डाइजेशन है, जो भोजन का पूरे तरीके से जो पाचन है, वो कहाँ पे ख़त्म होता है, कहाँ पे पूरा होता है? तो वो कहाँ पे पूरा होता है? आपका स्मॉल इंटेस्टाइन में। तो आंसर इज ए, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन में, मतलब कि आपका छोटी आंत में। ठीक है भाई, क्लियर है। ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है। Next question is which is, which is the longest part in the digestive system of the human body.
जो इंसान का जो digestive system है, हमारा जो digestive system है, हमारा digestive system क्या है, हमारा digestive system क्या है, देखो ध्यान से, यहाँ से हमारा ये माउथ है, यहाँ माउथ से हमारी क्या आती है, ईसोफेगस आती है। ईसोफेगस के बाद ये हमारा यहाँ पे स्टमक आता है, स्टमक के यहाँ पे हमारा ऐसे करके लीवर आता है, ऐसे फिर यहाँ पे एक पत्ते जैसी यानी कि लीफ जैसी शेप का क्या आता है, हमारा पैनक्रियाज आता है। फिर ये हमारी क्या है, ये हमारी क्या है, ये हमारी है लार्ज इंटेस्टाइन, ये हमारी है लार्ज इंटेस्टाइन, और ऐसे करके ये वाली पाइप ऐसे नीचे बढ़ के आ जाती है and that is small intestine. और यहाँ पे पूरे में इस एरिया में स्मॉल इंटेस्टाइन का गुच्छा भरा हुआ है। तो इसमें ये पूछा गया है कि पाचन तंत्र में सबसे बड़ा भाग क्या होता है। तो हमारे पाचन तंत्र में सबसे बड़ा भाग क्या होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत हमारे पाचन तंत्र का सबसे लंबा हिस्सा होता है। और कल ही हमने पढ़ा था कि हमारी छोटी आंत जो होती है वो सात मीटर या बाईस फीट की होती है। इसकी लेंथ मतलब इतनी लंबी होती है, एक नली होती है और वो बिल्कुल बिल्कुल ऐसे कंजस्टेड तरीके से ऐसे गुथी होती है जिसमें से हमारा फूड जो है वो घूमता रहता है। साथ में आपका पैनक्रियाटिक जूस और साथ में आपका आपका बाइल जूस उसके साथ घूमता रहता है और स्मॉल इंटेस्टाइन में सारी चीज़ों को तोड़ तोड़ के डाइजेस्ट करता रहता है, यानी कि फूड को कॉम्प्लेक्स फॉर्म से सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज करता रहता है। ठीक है, तो ये प्रोसेस होता है भाई। ये देखो आंसर हमारा क्या आएगा, B. Most of the digestion of the food takes place in the small intestine which is the longest part. क्या है, सात मीटर और बाईस फीट की हमारी सबसे लंबी क्या है, ट्रैक होती है। क्या है, ट्रैक होती है। और कौन सी होती है वो ट्रैक, वो ट्रैक आपकी कौन सी होती है, वो होती है आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन। वो होती है आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन, यानी कि आपकी छोटी आंत सबसे बड़ी होती है। ठीक है भाई, क्लियर है। देखो मैंने वहां पे भी लिखा हुआ है। ठीक है, अगले सवाल पे बढ़ते हैं। In which of the following organs of the human body are carbohydrate stores stored as glycogen? मानव शरीर में, मानव शरीर में जो है निम्न में से किस अंग में कार्बोहाइड्रेट ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित होता है? यहां पे मैं, मुझे आपको एक कॉन्सेप्ट समझाना है और कॉन्सेप्ट जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़रूरी है, ध्यान से समझने की कोशिश करो। कल मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, कल मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि जो हमारे एनिमल्स होते हैं, जो हमारे एनिमल्स होते हैं, एनिमल्स, एनिमल्स में हम किस चीज़ की बात करते हैं? एनिमल्स में हम बात करते हैं आपके बफेलो की, आपकी बफेलो की और आपकी काओ की, है ना, और आपकी किसकी, बकरी की, यानी कि गोट की। जितने भी घास खाने वाले ग्रेजिंग एनिमल्स होते हैं, जो जितने भी घास खाने वाले एनिमल्स होते हैं, ये क्या करते हैं, ये एक्स्ट्रा फूड खा लेते हैं, एक्स्ट्रा फूड को अपने अंदर ले लेते हैं और इस एक्स्ट्रा फूड को स्टोर करते हैं और स्टोर करके इस फूड को फिर जुगाली करते रहते हैं बैठ के।
बैठ के जुगाली करते रहते हैं, उनके मुंह से झाग निकलते रहते हैं, मुंह को ऐसे चलाते रहते हैं और जुगाली करके इस फूड को जो एक्स्ट्रा उन्होंने एकदम से स्टोर किया था उसको डाइजेस्ट करते रहते हैं। ये प्रोसेस किसका होता है? ये प्रोसेस होता है ग्रेजिंग एनिमल्स का, जो आपके जानवर घास खाने वाले होते हैं। क्लियर है भाई? अब हम ह्यूमन का पढ़ते हैं। ह्यूमंस में क्या होता है? ह्यूमंस में क्या होता है भाई, ध्यान से सुनो। ह्यूमंस में क्या होता है? ह्यूमंस में क्या होता है, अगर आपको जितनी भूख है, अगर आपको जितनी भूख है, आपने उससे कर लिया एक्स्ट्रा भोजन, आपने उससे क्या कर लिया, एक्स्ट्रा भोजन कर लिया, एक्स्ट्रा फूड आपने ले लिया, एक्स्ट्रा फूड आपने ले लिया, तो आपकी बॉडी में फूड आपने खाया है तो फूड हमारा क्या हो जाएगा, डाइजेस्ट हो जाएगा। फूड हमारा क्या हो जाएगा, डाइजेस्ट हो जाएगा। जब फूड डाइजेस्ट हो जाएगा तो हमारी बॉडी में क्या बन जाएगा, हमारी बॉडी में उस फूड का क्या बन जाएगा, ग्लूकोज बन जाएगा, जिसका हमें ऑक्सीजन के साथ मिला के अपनी एनर्जी ले ली है, यानी कि एटीपी बनानी है। ठीक है भाई। लेकिन जब ये एक्स्ट्रा फूड हो जाता है, यानी कि आपकी बॉडी में एक्स्ट्रा ग्लूकोज हो जाता है, तो इस एक्स्ट्रा ग्लूकोज को, इस एक्स्ट्रा ग्लूकोज को क्या होता है, जो लीवर होता है, लीवर होता है वो चेंज कर देता है किसमें, ग्लाइकोजन में। लीवर इसको चेंज कर देता है ग्लाइकोजन में, और ग्लाइकोजन में चेंज करके इसको लीवर स्टोर कर लेता है, लीवर इसको स्टोर कर लेता है। लीवर ऐसा क्यों करता है, लीवर ऐसा क्यों करता है? देखो ये हमारी बॉडी के, इसकी लीवर की एक क्वालिटी है। और ये क्वालिटी क्यों है? देखो क्योंकि पहले हम क्या थे, आदि मानव थे। तो पहले कैसा होता था, पहले ऐसा होता था कि हमें कई कई दिन तक खाना नहीं मिल पाता था। कई बार ऐसा होता था कि लंबे समय तक कोई आदि मानव भूखा है, उसको कहीं भी अगर सूखा पड़ा है तो उसको कहीं कंद मूल और आपके पत्ते फूल भी खाने को नहीं मिल रहे हैं। तो ऐसे में हमारे लीवर की एक हैबिट हो गई। देखो चाहे कोई भी ऑर्गन हो, चाहे कोई भी ऑर्गन हो, कोई भी ऑर्गन, इस बात को आप ध्यान से समझने की कोशिश करें, चाहे कोई भी ऑर्गन हो, कोई भी ऑर्गन हो, कोई भी शरीर का भाग हो, कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, यानी कि जीव हो, यानी कि जीव हो, कोई भी ऑर्गन हो, कोई भी ऑर्गेनिज्म हो और कोई भी सेल हो, कोई भी सेल हो, सब जो है वो एनवायरनमेंट के हिसाब से चेंज होते रहते हैं। एनवायरनमेंट के हिसाब से सब चेंज होते रहते हैं, सब चेंज होते रहते हैं। जैसे हमने बहुत अपनी क्लास में पढ़ा था, एक डार्विन का सिद्धांत हम पढ़ते हैं। डार्विन के सिद्धांत में हम ये पढ़ते हैं कि पहले जिराफ की गर्दन इतनी लंबी नहीं होती थी, लेकिन जिराफ घास खाता था, ऐसे उठ उठ के ऐसे घास खाने की कोशिश करता था, तो जिराफ की गर्दन लंबी होने लगी। तो ऐसे करके हमारी बॉडी के, हमारी बॉडी में जो है चेंज आते रहते हैं। जैसे कि हम अगर हमारे पूर्वजों की बात करें तो हमारे पूर्वज कौन है? हमारे पूर्वज चिंपैंजी को बोला जाता है। अब चिंपैंजी को अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो चिंपैंजी का स्ट्रक्चर कैसा होता है, उसका दिमाग ऐसे छोटा होता है और उसका जबड़ा ऐसे बड़ा होता है। क्योंकि पहले क्या था, पहले आपका खाने पे बहुत ज़्यादा फोकस होता था और आपका इस पे फोकस नहीं होता था, मतलब कि दिमाग का इतना इस्तेमाल करते नहीं थे। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, धीरे धीरे आपका बना ह्यूमन, धीरे धीरे क्या बना, धीरे धीरे आपका बना ह्यूमन। और आज के समय में जो ह्यूमन है आपका, आज के समय में जो ह्यूमन है, ह्यूमन का क्या है, ह्यूमन का आपका हेड जो है वो बड़ा है, सिर जो है वो बड़ा है, और ह्यूमन का जो जबड़ा है वो आपका कैसा है, वो आपका स्मॉल है, वो आपका छोटा है। तो धीरे धीरे चीज़ों में बदलाव आता है। तो हमारी बॉडी में जितने ऑर्गन्स हैं वो एनवायरनमेंट के हिसाब से अपना चेंज करते रहते हैं। और हमारे यहाँ पे लीवर पे इसकी एक स्टोरी बनती है कि लीवर जो है वो धीरे धीरे सीख गया। क्या सीख गया? एक्स्ट्रा भोजन जो हमने खाया, एक्स्ट्रा भोजन जो हमने खाया, सारा भोजन अब डाइजेस्ट हो गया digestive system के थ्रू, हमारी बॉडी में एक्स्ट्रा ग्लूकोज हो गया, एक्स्ट्रा ग्लूकोज को लीवर ग्लाइकोजन में चेंज करके अपने पास स्टोर कर लेगा। और जैसे ही बॉडी को और ग्लूकोज की ज़रूरत लगेगी, जैसे ही उसके पास ऐसे सिग्नल जाएगा, जैसे लीवर के पास मैसेज जाएगा कि भाई फटाफट जो है बॉडी को ग्लूकोज चाहिए, क्योंकि बॉडी को एक टाइम पे खाना नहीं मिला, बॉडी को इस टाइम पे खाना नहीं मिला, तो फटाफट लीवर क्या करेगा, उस ग्लाइकोजन को वापस से ग्लूकोज में चेंज करेगा और पूरी बॉडी में ऐसे ब्लड वेसल्स उसको सर्कुलेट कर देंगे। ठीक है भाई, तो ऐसे करके हमारा ये सिस्टम होता है। ठीक है भाई, तो इसका आंसर क्या था? अच्छा, हमारा क्वेश्चन क्या था? हमारा क्वेश्चन था कि कार्बोहाइड्रेट को स्टोर एज ए ग्लाइकोजन कौन करता है? तो आंसर इज, आंसर इज लीवर। और हिंदी में लीवर को क्या कहते हैं? यकृत कहते हैं। ठीक है भाई, क्लियर है? क्लियर है ना क्वेश्चन? ये देखो, ये इसका मैंने एक्सप्लेनेशन भी साथ में लिखा हुआ है कि स्तनधारियों में, स्तनधारियों में यानी कि आपके मैमल्स में, मैमल्स किनको कहते हैं? मैमल्स उनको कहते हैं जो बच्चे पैदा करते हैं, उनको मैमल्स कहते हैं। ठीक है, जो भी बच्चे पैदा करते हैं, बच्चे को जन्म देते हैं, उनको मैमल्स कहते हैं। तो स्तनधारियों में ग्लाइकोजन कार्बोहाइड्रेट का भंडारण रूप है। मनुष्यों में अधिकांश ग्लाइकोजन कंकाल की मांसपेशियों और यकृत में संग्रहित होता है। तो कहाँ कहाँ होता है? कंकाल की मांसपेशियों में, यानी कि जो आपकी मसल्स होती हैं, जो स्केलेटन सिस्टम के साथ जो चौड़ी चौड़ी मसल्स जुड़ी होती हैं उनमें, और आपके यकृत में संग्रहित होता है। बड़े भोजन में भोजन की आपूर्ति की जाती है, लेकिन जीवित रहने और स्वस्थ रहने के लिए रक्त शर्करे की मात्रा को सीमित सीमा में रखना पड़ता है। मतलब कि जो बॉडी है वो शुगर को फिर ग्लाइकोजन के रूप में रखती है। अगर ग्लूकोज को ग्लूकोज के रूप में ही रखेगी, शर्करे के रूप में रखेगी, शुगर के रूप में रखेगी, तो बॉडी में शुगर बढ़ेगा। लेकिन लीवर यहाँ क्या करता है, लीवर आपका ग्लाइकोजन के रूप में बॉडी को वो स्टोर करने में मतलब आसान रहता है, इजी रहता है, बॉडी में कोई दिक्कत नहीं होती उससे, इसलिए ग्लाइकोजन में चेंज करके बॉडी हमारी स्टोर करती है। ठीक है, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many canine teeth does an adult human have.
मैंने तो आपको बता रखा है कि कैनाइन के पास कितने होते हैं। देखो मैंने आपको पूरा एक डेंटल फॉर्मूला समझाया था, और डेंटल फॉर्मूला बड़े वालों, बड़े वालों बच्चों का, यानी कि जो आपके एडल्ट हैं, जो आपके एडल्ट हैं और जो आपके चिल्ड्रन हैं, चिल्ड्रन यानी कि जिनके दूध के दांत आते हैं, दोनों का एडल्ट फॉर्मूला अलग है, दोनों का, सॉरी, दोनों का डेंटाइन फॉर्मूला अलग है। एडल्ट का डेंटाइन फॉर्मूला क्या होता है, one two three two by one two three two, और जो चिल्ड्रंस होते हैं उनका क्या होता है, one two two one two zero by two one two zero. अब ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, मैं आपको क्या बताना चाहती हूँ। मैंने आपको टीथ का कॉन्सेप्ट बताया था, टीथ का कॉन्सेप्ट बताया था। यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया था, स्टार्टिंग के जो चार दांत हैं जो बहुत सुंदर होते हैं सबके, किसी किसी के ही खराब होते हैं, वैसे तो सबके सुंदर होते हैं, ठीक है। ये जो अच्छे सुंदर सुंदर दिखने वाले छोटे छोटे दांत हैं, इनको क्या कहते हैं, इनको कहते हैं इंसीजर। इनको क्या कहते हैं, इनको कहते हैं इंसीजर। और यहाँ पे एक ऐसा दांत मिलेगा तुम्हें जैसे जानवर वाला, यहाँ पे ना एक ऐसा दांत मिलेगा ऐसा करके, ऐसे चोंचदार दांत, जानवर वाला। इस दांत को क्या कहते हैं, इस दांत को कहते हैं कैनाइन। इस दांत को कहते हैं क्या, कैनाइन। और हमारे मुंह में देखो दो ऊपर वाले जबड़े में ऐसे दांत होते हैं चोंच वाले, ये इधर वाले, और दो नीचे वाले में होते हैं। तो एक एडल्ट के पास आपके कैनाइन कितने हो गए, फोर। तो आंसर इज बी, यानी कि फोर। ठीक है भाई, ये देखो ये आपका सारा मैंने आपका जगड़ा जबड़ा आपका लगवाया हुआ है, ठीक है। ये देखो ये आपके इंसीजर हैं, यहाँ देखो ध्यान से, रुको मैं कलर चेंज करती हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे। ये देखो ये आपके दो क्या हैं, ये आपके दो हैं आपके इंसीजर। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लूँ, हम्म, देखो ध्यान से देखो, अब इसको मिटा देते हैं, ध्यान से देखो यहाँ पे ये दो आपके फ्रंट वाले दांत जो हैं, ये देखो ये हैं आपके इंसीजर। इधर भी जो दो फ्रंट वाले हैं ये कैसे हैं आपके इंसीजर। फिर ये है आपके कैनाइन, ये वही दांत है जो चोंच वाला दांत आपके मुंह में होता है। ये क्या काम करता है, टीयरिंग का काम करता है, यानी कि किसी भी चीज को चीरने फाड़ने का काम ये करेगा, ठीक है। ये आपके कैनाइन है, कैनाइन टूथ। अब देखो ये एक सिंगल जबड़ा है, तो सिंगल जबड़े में आपके कैनाइन कितने हो गए, दो। तो पूरे मुंह में एक एडल्ट के पास कितने में, चार, दो ऊपर वाले जबड़े में, दो नीचे वाले जबड़े में हो गए। अब देखो ये तीन आपके क्या हैं, ये तीन आपके हैं आपके, आपके प्री मोलर, प्री मोलर। और लास्ट के दो आपके क्या हैं, लास्ट के दो हैं आपके मोलर। और जो बिल्कुल लास्ट होता है ये होता है विजडम टूथ। ये क्या होता है, विजडम टूथ होता है, यानी कि अक्कल दाढ़ होती है। और अक्कल दाढ़ क्या होता है हमारा, अक्कल दाढ़ हमारी बॉडी में क्या होता है, वेस्टिगल ऑर्गन होता है, यानी कि अवशेषी अंग होता है, क्योंकि हमारी बॉडी में इसका कुछ भी काम नहीं होता है। अगर पूछा जाए कि हमारी बॉडी में विजडम टूथ कितने होते हैं, तो वैसे तो होते हैं चार, पर देखो कोई भरोसा नहीं, किसी का एक आता है, किसी के दो आते हैं, किसी के तीन आते हैं, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है थोड़ा सा। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, और ये आज का हमारा आखिरी सवाल है, which of the following is a vestigial organ. अभी अभी मैंने बताया था, कल भी मैंने समझाया था कि वेस्टिगल ऑर्गन हमारी बॉडी में क्या होता है, तो ध्यान से पढ़ो। हार्ट, क्या हार्ट वेस्टिगल ऑर्गन है? क्या हार्ट एक ऐसा अंग है हमारी बॉडी में जिसका इस्तेमाल नहीं है और वो ऐसे ही पड़ा हुआ है एवं ही? तो नहीं, बिल्कुल भी नहीं। क्या किडनी ऐसा है पार्ट जिसका इस्तेमाल नहीं होता, ऐसे ही पड़ा हुआ है? बिल्कुल भी नहीं। क्या लंग्स ऐसे हैं जिसका इस्तेमाल नहीं होता? बिल्कुल भी नहीं। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? आंसर आएगा आंसर डी। मैंने आपको कल भी समझाया था कि आपकी जो ये होती है, आपकी जो ये लार्ज इंटेस्टाइन होती है, ये जो लार्ज इंटेस्टाइन होती है ये वाली, इसके यहाँ पे एक पूंछ जैसा स्ट्रक्चर होता है, और जब फूड पास होता है स्मॉल इंटेस्टाइन से ऐसे लार्ज इंटेस्टाइन में, तो कुछ अनडाइजेस्टेड फूड इसमें चला जाता है, जिसकी वजह से ये स्वेल कर जाती है, और इसी को क्या कहते हैं? इसी को कहते हैं अपेंडिक्स। और ऐसा बोला जाता है कि इसको अपेंडिक्स का दर्द हो गया, और जब आप डॉक्टर के पास जाते हो तो डॉक्टर इसको यहाँ से काट के और फेंक देता है। क्यों? क्योंकि इसका कोई हमारी बॉडी में इस्तेमाल नहीं है, इसलिए डॉक्टर इसको कट कर देता है। ठीक है भाई, तो आपके क्वेश्चंस यहाँ पे digestive system के खत्म हो गए, हमारा digestive system एकदम कंप्लीट हो गया है। अब हम अपना रेस्पिरेटरी सिस्टम स्टार्ट करेंगे कल से। ठीक है भाई, थैंक यू सो मच जो बच्चे आज यहाँ तक जुड़े, लास्ट क्लास तक जुड़े, मतलब जो भी बच्चे आज नए जुड़े हैं, जिन्होंने आज मेरी क्लास पहली बार देखी है, वो पीछे की सारी क्लासेस कवर कर लेना, क्योंकि जब तक आप पीछे का नहीं देखोगे, कंटेंट नहीं देखोगे, तो आप क्वेश्चंस कैसे सोल्व करोगे। ठीक है भाई, कंटेंट देख लेना, उसके बाद आप क्वेश्चंस देखना, आपको लगेगा कि सारे क्वेश्चंस बन रहे हैं। ठीक है, तो टीचर पे एक बार विश्वास करके चलो। Thank you so much, next class में मिलते हैं।